नमस्कार दोस्तों, फॉक्फिट नियूस में आप सभी का हर्दिक स्वागत है सबसे पहले तो कॉमेंट में नमो नमो की जड़ी लगा दें क्योंकि आज एक ऐसा कार्दावा हो गया है कि जिस से चीन का यूटर्ण साफ नजर आ रहा है और ये बात सीधे पता लगती है कि भारत ने कोरोना के बाद पूर दुनिया में आर्थिक स्लोडाउन तो हुआ आर्थिक मन दिया है जबरदस्ट लेकिन भारत ने जिस तरीके से जबरदस्ट कमबैक किया है पूरी दुनिया को हाइड्रोक्सिकल और कोई से लेकर कोरोना वैक्सीन तक की ज़ड़ी लगा दी है यहाँ भारत में दो वैक्सीन अप्रूव हो चुकी है और तीसरी अप्रूव होने वाली है और चौती भी लाइन में है तो इस तरीके से भारत के वल भारत को ही नहीं सब तमाम दुनिया को भारत को वैक्सीन बाटने वाला है तो यह भारत का जो बिग लीप है बड़ी छलांग है इससे चीन भी डर गया है सहम गया है और चीन ने आखिरकार घुटने टेक दिये हैं जी हाँ आप लोगों को पता देता हूं कि भारत के पक्ष में चीन का बोलना उतना ही आप रत्याशित है जितना कि रवीश कुमार का इसलामिक आतंगवाद के विरुद आकरामक होना या फिर किम जोंग उनका उतरी कोरिया में लोकतंतर भाल करने की पेशकश करना लेकिन कुछ ऐसा ही हो गया जग चीन ने भारत निर्मित कोरोना वाइरस वेक्सीन के पक्ष में अंचाहे तरीके से ही सही परन्तु अपनी बात बोली और अपनी हार को एकसेप्ट किया अब अपने एक लेक में चीन के मुखपत्र माने जाने वाले ग्लोबल टाइमस ने आज चले जनक रूप से भारतीय वेक्सीन का पक्ष लेते हो उसकी तारिफ करी अपने लेक में ग्लोबल टाइमस ने कहा कि वेशेशक्यों ने कहा है कि भारती ये टीके चीनी टीकों के मुकाबले में किसी से कम नहीं है फिर चाहे बात रिसर्च की हो या फिर उत्पादन शमता की सपष्ट है कि ड्रैगन इस समय ये मानता है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिन निर्माता है और शम कीमतों में कमी और अच्छी सुविदाओं के चलते भारत के टीकों की कीमत भी कम है आपको बता दें कि वहां वाइरस से लड़ने है तूब भारत कई वैक्सिन को बढ़ावा दे रहा है और सीरम इस्टिटूट अफ इंडिया के सहयोग से बनी कोवी शील्ड वैक्सिन का जहां ड्राइरन शुरू हो चुका है तो वहीं पोनतया सुदेशी वैक्सिन को वैक्सिन भी बन के लबग दियार है और इसे एमर्जेंसी उपियोग के लिए सुविक्रती भी मिल चुकी है लेकिन Global Times केवल यहां पर नहीं रुका उनका कहना है कि भारत वैक्सिन के एक्सपोर्ट यानि के निर्यात की योजना बना रहा है और वैश्विक बजार के लिए ये एक अच्छी ख़बर हो सकती है लेकिन उसके इस कदम का राजनेतिक और आर्थिक मकसद है रिपोर्ट में कहा गया कि नई दिल्ली देश में बने टीके का उपयोग वैश्विक राजनिती में अपने दखल को बढ़ाने अपने दबदबे को बढ़ाने और चीन द्वारा निर्में टीकों का मुकाबला करने के लिए कर रहा है रिपोर्ट में जिलिन उनिवर्सिटी स्कूल अफ साइंस के जियांग चुनलाई का हवाला देते हुए कहा गया है कि जैनेरिक दवाईयों के निर्माण में भारत नंबर एक की पोजिशन में वर्ल्ड में कायम है और भारत भी वैक्सिन मनाने में चीन से पीछे नहीं है जियांग ने कहा कि भारत स्थित सीरम इस्टिट अफ इंडिया दुनिया में सबसे ज़्यादा वैक्सिन का उतपादन करता है और कुछ मामलों में तो ये पश्चिमी देशों को भी पीछे छोड़ देता है अब चीन का जो डर है ये गलत नहीं है क्योंकि भारत पहले भी चीन को हर मोके पे चुनाथी देने के लिए कमर कस चुका है फिर चाहे वह बो रणनीतिक मोर्चा हो या फिर आर्थिक मोर्चा ही क्यो ना हो चीन भारत द्वारा फार्मा शेतर में प्रवेश करने की संभावना से कितना सहमा हुआ है ये ग्लोबल टैंस की रिपोर्ट के एक अज़ सही सपष्ट पता चलता है अब मतलब सीन ये है कि चाइना को लगता है कि देखिए या वाइरस तो हमने बनाया लेकिन भारत वालो ने उसकी दौईवरना डाली और वो भी हमसे ज़्यादा हमसे तेज और हमसे कम कीमत पे चीन को एबात ना जिससे कहते है कि ना तो निगलते बन रही और ना उबलते बन रही कि हमारा ही वाइरस मैंने केते हैं कि अब अनी की बिल्ली उनी पे कुम्याओं हो गई है कि उनी के वाइरस आपको बता दे कि चाइना में अब कॉरोना की दूसरी लहर आ गई है जिसके कारण हुबई से पेचिंग शेहर कि जाने वाली flights पे रोक लगा दी गई है और lockdown की स्थिती चाइना में दुबारा शुरू हो गई है क्योंकि चाइना में कोरोना के cases दुबारा से बढ़ने शुरू हो गए है और भारत में जहां लगातार कोरोना के cases में कमी देखे जा रही है इस बात से कहीं ने कहीं भारत का जो lockdown mechanism है और जो भारत की जो administrative policies हैं कोरोना को लेकर जो भारत सरकार की जो policies रही को मिलाकर उन policies को काफी advanced तोर पर पुरी दुनिया में देखा गया है अभी हाल ही में कोरोना management को लेकर उत्रप्रदेश सरकार की जो तारिफ करी गई है योगी सरकार की WHO के द्वारा वो भी एक सरहनिय कदम है एक भारत का जिसे कहते हैं कि एक milestone अजीव हो रहा है पूरी दुनिया में अब इस बात को मानने से पूरी दुनिया पीछे नहीं हट रही है अब एक रिपोर्ट के अनुसार भारतीय vaccine निर्माता ने शुरू में ही WHO गैवी और दक्षन अमेरिका में पैन-अमेरिकी स्वास्तिय संगठन यानि पैहो जैसे जो ग्लोबल संगठन है उन सभी से गटबंदन कर लिया था जिनोंने टीके के निर्यात में मदद करी है ग्लोबल टाइम्स ने बीबिसी की एक रिपोर्ट के हवाले से बात कही है कि भारत लगबग 60 वीसर टीके का उतपादन करता है और कई देश कोरोना टीके की खुराग बेज़े जाने का बेसबरी से इंजार कर रहे है और आज पूरी दुनिया एक तरीग ऐसे किसी भी बिबिमारी की वेक्सीन के लिए भारत का रुख देखती है अब विशेश कर बात करें कोरोना वाइरस की तो कोरोना में पुरी दुनिया ये जानती है कि जल्दी से जल्दी भारत ही सबसे सबसे बढ़िया वैक्सीन और सबसे लाज स्केल के प्रड़क्शन पर अब केवल भारत बना सकता है वैश्विक बजारों में भारत निर्मिट टीकों की बरती स्युकारिता के बीच ये रिपोर्ट जब सामने आई तो भारत की वैक्सिन की बरती स्युकारिता जो है एक्सेप्टेंस है ग्लोबल लेवल पे उसको दर्शाता है जब आपके दुश्मन भी आपकी योगिता पर कुछ सकार अत्मक बोलने को मजबूर हो जाएं तो समझ जाएए कि आपने क्या उपलब्दी प्राप्त करी है चीन भारती वैक्सिन की बरती लोग प्रियता को अपने जहां एक तरफ खरतर मानता है लेकिन उसके बावजुद भी उसे भी भारती वैक्सिन की शमता पर दो मीठे बोल बोलने ही पड़ गए और यहां पर भी कुछ बुद्धी जीवी ऐसी है हमारे देश में जिनका बस चले तो यदि भगवान उन्हें अमरित भी दें तो यह कहके न कार देंगे कि यह था भाजबा का अमरित है आप समझगे हैं हम टॉटी चोर यादव की बात कर रहे हैं हमारे टॉटी चोर कहते हैं हम भाजबा की वैक्सिन नहीं लगाएंग अरे भाजबा की कोई नेता अमेशा अपने घर में बैठके वैक्सिन द्रणना बना रहे हैं वर्ल्ड की सबसे एडवांस हाइटेक वैक्सिन लेबरेटरी जो हैं वो सीरम इंस्टिटुट अफ इंडिया के पास हैं और वो वहाँ पर बैठकर वैक्सिन बना रहे हैं तो क्या वो मोदी जी बना रहे हैं या अमेशा अपने घर में कुकर में वैक्सिन बना रहे हैं आप कैसी बात करते हैं इस देश के नेता ऐसे हैं कि वतन बेच देंगे चमन बेच देंगे अगर ये काट के पुजारी इनका बस चले तो आपना तन, मन और आपका धन बेच देंगे तो इस प्रकार के इस देश के अंदर नेता है जो कि इस देश को किसी भी कीमत पर लूट कर खाने के लिए तयार है और कुछ भी हो जाए उन्हें कोईसी भी सकारात्मा कदम जो भारत में उठता है उससे उनको सकत नफ्रत है क्योंको इस देश के अंदर जो वामपन्ती मान सिकता का जो वाइरस, कोरोना वाइरस से भी ज़्यादा खतरनाक है वो सबसे ज़्यादा इस देश के लोगों को डसा हुआ है आज जाए इस देश के हिंदू गहरी नीन में सेकिलरिजम की गहरी नीन में सोया पड़ा है तो वहीं इस देश का वामपन्ती है इस देश के अंदर जो जिहादी मान सिकता का तत्वा है वो ये सोचता है कि किसी तरीके से भी भारत में होने वाली हर जो प्रोग्रेसिव ठींकिंग है किसे जो गड़म है भारत का उसका किस तरीके से विरोध करा जा Championships भारत में होते हो विकास का कैसे उसका खंडन किया जाए भारत में होते हो seldom हर विकास watch कारी कैसे उसकी जो है उसके खिलाब बोला जाए तो यही इनकी मान सकता है इन लोगों की आप चाहे कुछ भी अच्छा कर लिजिए इस देश में एक्सप्रेस वेज बनाईए आप लोगों से आगे लेना चाहूंगा आप लोगों से एक छोटी सी मेरी निवेदन होगी कि आप हमारी हर वीडियो को शेयर करेंगे आप लोगों की वीडियो को शेयर कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यही बैल आइकन का निशान नहीं की गंटी का निशान नहीं दबाया है तो गो एड और प्रेस बैल आइकन और हर वीडियो आप तक पहुंचेगी दोस्तों अभी के लिए इतना ही जै ह जै भारत नमस्कार